हेलो दोस्तों रेक्टन दूसमें आप लोग का स्वागत है और आज की रेक्टन शुरू करेंगे उससे पहले दोस्तों सुबह के अजर हमने मोटरा के नए स्मार्ट टीवी 43 इंच वाले का अन्बॉक्सिंग कर दिया था तो अगर आपने नहीं देखा है नोटिफिकेशन नह आप लोट चुका है और वी इतने सार एक बड़ा सा इतना पढ़ा भी डबाया है बहुत मजाएगी बहुत सरी कवाल की चीज़़े होने वाली दोस्तों से यह साल आया ना दोस्तों इतना का काम लोड बड़िया 3% लोगों ने ये का कि भाई बना दो बनाई दो मतलब दिखाई दो कि क्या होने वाला है वैसे दोस्तों मैंने शूरू कर दिया था इतना लंबा वीडियो बनेगा शायद अभी तक का मेरा समसा लंबा वीडियो होगा क्योंकि दीटेल में आपको बताऊंगा न कि क्या क्या डियल से चल रहा है थोड़े दिनों में ही वो भी आपको वीडियो बहुती जल्दी मिल जाएगा तो बहले कबर की बात करते हैं यहाँ पर शाओमी से महाल एकदम गरम हो चुका है दोस्तों आज शाओमी ने इंडिया में कमाल कर दिया अपने रेड्मी 8a को इतने फीचर्स के साथ में अग्रसिफ प्राइस पर जो वो लॉंच करती है हलाए कि शाओमी ने इंडिया में वैसे दो लोगों के साथ में जो वो अत्या चार किया एक तो उनके खुद कस्टोमर्स के साथ में ही अब आप सोच रहे है कस्टोमर्स के साथ क्यों चार किया जो रेड्मी 7a यूजर से में उनकी बात कर रहा हूँ और दूसरा उनके कॉंपोडिशन से बतलब रियल्मी सैमसंग तो बहुत जादा सूल-सूली मच करेंगी एनिवेज यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले रेड्मी 8a की फीचर्स की बात करें तो 6.22 इंच के आपको एक HD प्लस की वोटर्रोम लॉच वाले डिस्पे मिलती ही गुरिल ब्यास 5 की प्रटेक्शन के साथ में पीचे सिंगल कैमरा 12 Mbps का सेम कैमरा जो Redmi 7A में था लेकिन यहाँ पर दोस्तों सोनी IMX363 वाला सेंसर है यह Poco F1 और Vivo Nex जैसे फोन में था यह सेंसर उनने यहाँ पर दे दिया है 8 Mbps की सेलफी यहाँ पर भी उन्होंने इसको बढ़ा दिया है और 5000 इमिच की बैटरी दे दिया है ताइप सी पोर्ट भी दे दिया जी आप बॉक्स में वैसे 10W का चार्जर है लेकिन यहाँ पर आपको अटरवर्ट के फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है उसके लिए अलग से आपको चार्जर लेना पड़ेगा वैसे दोस्तो सेम प्रोसेसर है Snapdragon 439 वाल ओक्ता कोर का इस प्राइस पर बढ़िया है और साथ में दोस्तों यहाँ पर आपको P2A कोटिंग वगरा भी दे दिया है प्लस वायरलेस FM रेडियो का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर मिल जाता है उसके लवा और वे ग्रिप डिजाइन मिलती तो अलग अलग कलर्स आपको मिलते है प्लस यहाँ पर इसमें भी फिंगर्पिंट स्कैनर नहीं है फेस अनलोग यहाँ पर वैसे आपको मिल जाता है इमेजिन दो महिने पहले Redmi 7 एंडिया में लॉंच हुआ था दो महिने बाद यहाँ पर आगया Redmi 7 ए यूजर्स क्या सुचते होगी क्या कर रहे होगी मैं तो शोक जता रहा उनके साथ में इमेजिन जब यह इवेंट शुरू हो आगा तो वो लोग बोलते है कि हाँ छोड़ना हर साल तो शामी लाता है कौन सा खास इंप्रमेंट करता है इस बर भी वैसी हुआ रहेगा फीचर्स देखके तो सदमा पहला लगा होगा दब उनका प्राइस आया होगा तो देखके यह तो यार उसके बाद दोस्तों उसी इवेंट के अंदर मनु भाहिया जो है उन्होंने Redmi 8 के बारे में भी कुछ बता दिया वैसे off camera कुछ media person से वो लोग जो बात कर रहे थे तो उनके हाथ में जो phone ने वो दिखाई दे रहा है जहाँ पर किसी ने click कर दिया और वो जान पुछके ही करते है था कि उनको पता है कि media click कर लेगी तो यह दोस्तों Redmi 8 है जी हाँ Redmi 8 यह भी इंडिया में बहुत जल्दी launch लेगी तो यह पिछले बार इसकी कुछ live picture भी लीक हुई थी तो यह वो ही phone है जो मनु भाई के हाथ में यहाँ पर जो दिखाई दे रहे तो Redmi 8 भी इंडिया में दोस्तों बहुत जल्दी launch होगा जो मनु भाई के हाथ में बहुत ही जल्दी आ जाएगा और यहाँ पर दोस् में available है जैसी globally rollout होगा हम यहाँ पर सबसे पहले उसको POCO F1 में लेके आएगे तो POCO F1 के लिए जो लोग use करते उनके लिए तो यह अच्छी बात है कि MIUI 11 आपको बहुत ही जल्दी मिलेगा जिसमें वैसे काफिस सरे improvements है अगर आप उसको MIUI 10 से compare करते है लेकि जब यह POCO F2 क बात करते हैं नीचे देखिए उदर भी कमेंट कर रहे हैं तो वह एकदम से कल्टी मार लेते हैं वैसे है पर दोस्तों Xiaomi का sale शुरू होने वाला है दिवाली sale something बोलो कि यहाँ पर लेके आ रहे 28 सब्टेंबर से होगा और यह 4th October तक चलेगा वहाँ पर जहाँ पर flip card पर उनक की official website पर भी होगा सबसे बड़ी बात यहाँ पर दो है जो यह है कि Redmi K20 प्रो आपको 25,000 गा मिलेगा 6128 जो कुछ 28,000 का था और Redmi K20 जी हां फाइनली दोस्तों 21,999 का जो बेस था 664 वो आपको 20,000 पर मिलेगा 20,000 के अंदर मतलब पकड़ लो आप इसको snapdragon 730 जो लोग वेट क लेकिन रुख जाइए ना रुख जाइएगा क्योंकि आ रहे है डिसेंबर में Realme XT Snapdragon 730G वाला वो भी आपको 20,000 के नीचे बिलेगा तो बहुत ही कड़ी कॉंपडिशन वाले इसके लाब Redmi Note 7 जो आपको 10,000 के नीचे 48 मेपसल यह सब कुछ में सेल पे एक वीडियो बनाया ह तो कुछ एक्सेसरिस भी आयते है जो Mi AirDots Pro 2 है Mi AirDots जो प्रो आया था इसी साल आया था यह उसका सक्सेसर बनके आ गया है Apple के AirPots से काफे inspired है दोस्तों यह इसमें आपको इस बार 14.2 mm drivers मिलते है तो और भी बड़ी आपको audio quality मिलेगी प्लस यह wireless से और साथ में इसकी प्राइसों को 4000 की है हमें बता नहीं यह इंडिया में कभी आएगा उसके लाब़ दोस्तों Mi PowerBank 3 भी लाँच हो गया था जी हाँ दोस्तों यह worldwide अभी बताया दर है कि 900 million devices के अंदर यह जो वह चल रहा है और 2020 तक यह 1 billion mark को achieved कर लेगा बताया दर कि पुरे वर्ल्ड के अंदर more than 50% यहाँ पर जो PC से वो Windows 10 पर चलते जो बहुत बड़ी बात है और वैसे तो दोस्तों Windows 10 का जो market share है ना वो भी 48% से ज्यादा है अगर उसको Windows 8 या 7 वगरा से compare करते हैं मैं उसकी बात कर रहा हूँ वैसे दोस्तों उन्हेंने बता है कि पिछले साल सब्टेंबर में लगबक से कुछ 700 million था लेकिन एक साल में ही पिछले एक साल में ही लगबक से 200 million इसने और जोड लिया है 2015 में ही आया था चार साल में ही आते ही 900 million डिवाइसे में चलना Windows 10 बहुत बड़ी बात है दोस्तों ये एक रिपोर्ट निकल कर आई है जो देखके मैं खुद भी एकदम सर्प्राइस हो गया था हला कि बताया जारा कि इसको पैरेंट्स तो उसको वो PUBG बहुत खेलता था रात भर PUBG खेलता था और दिन में कॉलेज की लेक्चेस को स्किप करके वहाँ पर भी साइबर में जाके जो वो PUBG खेलता था फिर पैरेंट्स ने जब सको स्कोल्ड की कि तो कुछ जादा ही कर रहा है तो भाई वो घर चोड़के भाग गया है क्योंकि बताया था रहे कि जब वो कॉलिज जाता था तो वहाँ पर किसी बंदे ने बुला था कि भाई पूने में मेरी साइबर कैफे तो मैं तो को वहाँ पर जॉब दो दूँगा तो वहाँ पर आना काम भी करना पूरा दिन गेम केला तो लापता जब से हुआ है तब से पूलिस इंवेस्टिगेट कर रही कि शायद से वो पूना ही चला गया होगा घःबार चोड़के PUBG खेलने के लिए माब पढ़ा करते है बच्चों को सब कुछ देते हर चीज करते है पढ़ाई करवा रहे उसकी फायदे के लिए ताकि आगे चलके कहीं भीक ना मांगे हो और अब देखो वह घर चोड़के क्या कर रहे है पबजी खेल रहे है तो पबजी उसको कितना पैसा दे रहे है तो य यहाँ पर दोस्तों UIDI ने यह बता है कि भाई आजकल जो आदर काट जो linking होता है वो ज्यादा तर जो वो subsidies होती है या तो उससे regarding या फिर कुछ government schemes होती है उससे regarding हम ऐसे किसी के social media को हमारे आदर काट से link नहीं करवा सकती है क्योंकि काफिस सारे personal details होती है जो हम नहीं चाहत होता है तो आगे चलके दोस्तों आपको अगर आपको verification करवाना हो अपने social media account बनवाना हो या फिर अभी भी existing चल रहा हो तो आपको आपके आदर काट को link करवाना पड़ेगा आपके social media account से यह भी कानू ना सकता है जो शायद से हो सकता है कि जो frauds होते या कोई terrorism होता है तो को track करना easy रहेगा कुछ वैसी चीज़ यहां पर हो रही है वैसे आपको क्या खेल इसकी बार में आप मुझे comment करके बता सकते हैं वैसे यहां पर दोस्तों Mario Kart टूर मैं आपको पहले बताते हैं कि Android और iOS में आने वाला है तो आप finally available हो चुका है प्लेश्टोर में आप इसको आप जाके install कर सकते हैं तो जो Mario को fan आप देखेंगे मेरा यहां पर काम चालू है वैसे यह Nintendo का कुछ account मांग रहा है आप देखेंगे यह account बना दूगा तो हो जाएगा तो कुछ आपको अगर खिलना था Mario Kart टूर पा चुका है Android iOS में totally free है तो आप जाके इसको install कर लीजी और म अगलग तरीकी का सर्च करते जो पहले कभी Google पर सर्च नहीं किया गया था तो आज की लिए नियूस यह पित करें तो आपको आज की नियूस पसंद है कि अगल को पसंद आ तो अब जोड़ों के लिए टेक नियूस लाता हूँगा आप लोगों को ऐसे ही अपडेट करता मिलते हैं आप से क्लेव दूमिक नेवड़ों के साथ तिल देन वे ग्रेट दे एंड ओल्वेस कीप स्मालिग